भारत के बिरोध के बाद माना चीन अब किसी भी देश की सीमा में जहाज बेजने से पहले लेगा परमीशन चीन ने अपने सभी जहाजों को किसी भी देश की समुंदरी सीमाओं में गुसने से पहले उस देश से इजाजल लेने का आदेश दिया है ये आदेश हाल ही में भारतिय नौसेना द्वारा चीन के एक रिसर्च बैसल को अंडमान निकोवार से बाहर निकालने के बाद दिया गया है ये नोटिस चीन के देश मंतराले ने अपनी बैप साइट पर साजा किया है मंगलवार को जारी किये गए इस नोटिस में साब तोर पर कहा गया है कि चीन का कोई भी संस्थान अगर कोई जहाज रिसर्च या किसी दूसरे कारणों से किसी देश में भेजता है तो उसके लिए चीन के बदेश मंतराले से मंजूरी लेनी होगी चीन का बदेश मंतराले उस समंदर देश से जरूरी इजाजन लेगा नोटिस के मताविक चीन की सभी जहाजों को संयुक्त राश्टर के Conversion on the Law of Sea यानि समंदर में परीगमन से जोड़े निवों क्यों मानना होगा ये मंजूरी खासतोर से दूसरे देश के EEZ यानि Exclusive Economic Zone में दाखिले होने के लिए लिया जाएगा किसी भी देश का EEZ उस देश के समंदरी तड़ से समंदर में करीब 200 नौटिकल मील होता है करीब 370 किलोमीटर तक भारत के विरोध के बाद माना चीन सूतरों की माने तो चीन ने ये नोटिस भारत के नौसेना परमुक एडमिरल करमबीर सिंग के उस बयान के बाद दिया है जिसमें उन्होंने चीन का जिकर करते हुए कहा था कि किसी भी देश के जहाज को भारत की समंदरी सीमाओ में दाखिल होने के लिए भारतिय नौसेना से जरूरी इजाजल लेने के लिए कहा था दरसल सितंबर के महिने में चीन का एक रिसर्च बैसल श्यान बन भारत की समंदरी सीमाओ में अनुसंधान करने के इरादे से अंडमान निकोवार तक पहुँच गया था लेकिन जब ये चीनी जहाज पोर्ट बलेयर के करीब पहुचा तो भारतिय नौसेना के टोही विमान पी एट आई ने उसे देख लिया और उसके बाद भारतिय नौसेना ने चीनी जहाज को भारत की सीमाओं से भार भेज दिया था भारतिय नौसेना ने दिया था सक्त बयान एड्मिरल करंबीर सिंग के मताबिक चीन के ये जहाज समुंदर में डीप सी माइनिंग, गहरी खुदाई, और सियोनोग्राफी और साइंटिफिक रिसर्च के लिए हिंद महा सागर में आते रहते हैं लेकिन नौसेना परमुख ने साफ कर दिया है कि भारत के EEZ में दाखिल होने के लिए पहले बारतिय नौसेना से जरूरी इजाजल लेनी होगी, उसके बाद ही किसी दूसरे देश का जहाज या युदपोत भारत की समुंदरी सीमाओं में दाखिल हो सकेगा जानकारों की माने तो चीन के ये जहाज, हिंद महासागर में इस तरह की रिसर्च के जरिये भारत के समुंदरी सीमाओं की गहराई और दूसरी जानकारी इखटा कर सकते हैं जो युदद के समय में किसी भी देश की नौसेना के लिए एहम जानकारी हो सकती है चीन की इनी हरकतों को देखते हुए ही भारत ने अगले साल मार्च में होने बाली मल्टी नेशनल एक्सरसाइज मिलन में चीन की नौ सेना को आमंत्रित नहीं किया है अमेरिका, रूस, इसराइल, फ्रांस, औस्टेलिया, सौधी अर्व, यूए, इ, जिबूती, मोजबिंक जैसे कुल 41 देश के सुध अभ्यास में हिस्सा ले रहे हैं एड्मिरल करमवीर सिंग के मताविक इस एक्सरसाइज के लिए लाइक माइंडेड नौ सेनाओं को ही अमित्रित किया गया है सुत्रों के मताविक मिलन एक्सरसाइज में चीनी नौ सेना को बुलाकर भारत किसी भी तरह से चीन की मौज़ीदकी को बैदता नहीं देना चाहता है